बिहार में 1961 से ही उर्दू बहुल मुस्लिम बहुल क्षेत्रों में जो उर्दू स्कूल है, वहाँ पर फ्राइडे को छुट्टी हुआ करता रहा है। लेकिन शुक्रवार को चूँकि जो मुस्लिम बहुल इलाके हैं, वहाँ के बच्चे उर्दू नोइंग स्कूल में पढ़ते हैं तो उनके लिए जो धार्मिक परंपरा है, उसका निर्वहन करने के लिए या रविवार को भी जिन स्कूलों में छुट्टियाँ हुआ करती हैं, वहाँ हाफ़ डे के बाद छुट्टी हो जाता है। बिहार विधानसभा में भी आप देखे होंगे, लोकसभा में भी देखे होंगे कि शुक्रवार के नमाज़ के लिए दो घंटे की छुट्टी होती है।
शुक्रवार को जो मुस्लिम बहुल इलाके हैं, जो उर्दू स्कूल है, वहाँ पर शुक्रवार को छुट्टी दी गई, जिसको लेकर के भारी बवाल हुआ है। लेकिन झारखंड सरकार ने इसको लीगलाइज कर दिया। बिहार में इसको कैसे देखते हैं आप?
देखिए, जो भारतीय जनता पार्टी के नेता और केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने इसे सरिया कानून बताया है, उनका पोल खुल गया। आज स्पष्ट रूप से आ गया कि बिहार स्कूल कोड 1961 के आदेशानुसार बिहार में 1961 से ही उर्दू बहुल मुस्लिम बहुल क्षेत्रों में जो उर्दू स्कूल है, वहाँ पर फ्राइडे को छुट्टी हुआ करता रहा है। और आज उसी स्कूल कोड 1961 के आदेशानुसार सभी स्कूलों में जो उर्दू विद्यालय है, वहाँ पर जुमे के दिन, फ्राइडे के दिन, शुक्रवार के दिन छुट्टी होते रहा है, होते रह रहा है। अब नफ़रत फैलाने वाले लोग की पोल खुल गई है। हम समझते हैं कि बिहार सरकार को इस मामले में स्पष्ट रूप से सामने आकर के बताना चाहिए उन नफ़रती लोगों को कि देश में कहीं भी कोई सरिया कानून नहीं चल रहा है। बिहार और देश में 1961 के स्कूल कोड के अनुसार ही उर्दू स्कूलों में शुक्रवार को छुट्टी का आदेश जो पहले से निर्गत है, उसी के अनुसार शुक्रवार जुमे के दिन छुट्टी हो रहा है।
लेकिन अभी
जहाँ तक जहाँ तक रविवार के छुट्टी का सवाल है, रविवार को छुट्टी भी कोई धार्मिक आधार पर नहीं बल्कि कैलेंडर के आधार पर मिलते रहा है। और चूँकि प्रचलन में जो कैलेंडर है उसको सभी जगह लोगों ने मान्यता दी है, उसी के अनुसार होते रहा है। लेकिन शुक्रवार को चूँकि जो मुस्लिम बहुल इलाके हैं, वहाँ के बच्चे उर्दू नोइंग स्कूल में पढ़ते हैं, तो उनके लिए जो धार्मिक परंपरा है उसका निर्वहन करने के लिए या रविवार को भी जिन स्कूलों में छुट्टियाँ हुआ करती हैं, वहाँ हाफ़ डे के बाद छुट्टी हो जाता है। और बिहार के, बिहार विधानसभा में भी आप देखे होंगे, लोकसभा में भी देखे होंगे कि शुक्रवार के नमाज़ के लिए दो घंटे की छुट्टी होती है। तो ये भारतीय मान्य परंपरा जो वर्षों से चला आ रहा है उसके अनुसार ये मामला है। इसको सरिया कानून से जोड़ करके कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी इसको नफरत की राजनीति की ओर ले जाना चाहती है और नफरत से देश में अपना माहौल बनाना चाहती है। देश के लोग अब इनके इस नफरत की राजनीति और सौदागरी को समझ चुके हैं, अब इनके झांसे में आने वाले नहीं हैं।
लेकिन एक चीज और है कि शिक्षा मंत्री ने कहा कि ये हमारे जानकारी में नहीं है और झारखंड सरकार ने इसको लीगलाइज कर दिया कि शुक्रवार को छुट्टी होगी।
देखिए
तो क्या सेकुलरिज्म को लेकर के नीतीश कुमार भी संशय में है?
देखिए मान देखिए माननीय शिक्षा मंत्री विजय चौधरी जी उन्नीस सौ इकसठ स्कूल कोड को देखने के बाद ही उनके ही पार्टी के द्वारा इस मामले को स्पष्ट किया जा रहा है। हम समझते हैं कि माननीय मुख्यमंत्री जी इस मामले में पहले से सजग रहे हैं कि नफरत करने वालों को बिहार में कोई स्पेस नहीं दिया जाए। अगर वो इस तरह का राजनीति करने वाले लोगों को स्पेस देंगे तो कहीं ना कहीं उनकी जो राजनीतिक सोच है और उनके प्रति जो भारतीय जनता पार्टी का विचार है वो स्पष्ट रूप से सामने आ जाएगा कि भारतीय जनता पार्टी के द्वारा प्रेरणा से ये सरकार चल रही है। अगर माननीय मुख्यमंत्री जी इस मामले में स्कूल कोड 1961 का पालन करते हुए जो झारखंड सरकार के द्वारा इसको लीगलाइज किया गया है, मान्यता दिया गया है, उसी तरह से मान्यता दे करके बिहार में वैसे नफरत करने वाले को राजनीति में कोई स्पेस ना दे तो इससे देश का भी भला होगा, बिहार का भी भला होगा।